इस लॉग्डॉन में तो हम लोग ने बहुत कुछ गवाया लेकिन सिर्फ एक चीज़ चीज़ शीखने को मिला कि हाउ टुई रिलाइज दर टाइम यानि कि हम टाइम का कैसे प्योग करें कैसे यह कमसे का हम लोग को लॉग्डॉन ने सिखाया तो आये लॉग्डॉन में अप लोग पढ़ेंगे आठीकल और आठीकल में आज यह दूसरा क्लास से इससे पहले क्लास में हमने बताया था क्या अग् commission क्या है उसके क्या है अख युज यूज पर यूज और ए और एन यूज की संटेंस में क्यों लगाते हैं है तो ब वोलना कि किसी बिलाउं कर दी के लिए książ को सिंगल कॉंटेबिलिया फ्क रहलने के लिए हमको वहां तो कि रामर से संटेंस से गलब है तूस तरह से बुक में अबुख के लिए आपल और एकार और अम्रेला फिर ए और एन का क्या फर्क है इसको मैं अगला क्ला से बताऊंगा कि वेर्ट यूज ए और वेर्ट यूज एन अभी हम लोग कमाइंड पढ़ रहे हैं कि ए और यूज चुम कहां करते हैं कि उसके पर के लिए भी हम लोग ए और यूज करते हैं जिसे मैं बोलता हूं कि मैं सिच्छा हूं तो इसके हिंदी होना था इंग्लिस होना था था आयम टीचर लेकिन आयम टीचर इंग्लीज हो सकता है बट इज इंकरेक्ट एज पर दरूल ऑफ ग्रामर करूल का मताबिक टीचर सिंग्लों कॉंटेबल नंबर है इसलिए वहां पर हम एक आयूज करेंगे है आयम टीचर तो फ्रेंड्स टीचर एंजीनियर डॉक्टर इस तरह से प्रोफेटर में हम लोग यूर्ण का यूज करते हैं उसके बाद बोलना विफोर इन जेंडर किसी लिंक को एक्स्पेस करने के लिए लड़का हूं तुम लड़की हो हिंदी के मताबिकर सेंटेश करें सब्सक्राइब करते हैं यहां पर एक बच्छे को दूद की जरुत होती है एक कार मस्ट बी इंसोड एक कार का बीम आवस होना चाहिए तो यह पूरे कार के गुरूप को सो कर रहा है इसलिए यहां पर यहां पर एक यूज करेंगे सब्सक्राइब करते हैं जैसे यहां पर यहां पर यूज करते हैं जैसे पैसा एक कॉप आफ टी एमाग बिया लाइक इस इन सब में हम लोग ए और न का यूज करते हैं अगला पूरा बिफोर सेटन एक्स्प्रेशन कुछ इस तरह के एक्स्प्रेशन है जैसे इंग्लेंड में कुछ इस खरिदे जाते हैं कैसे दिया भाई तो यह पॉन्ट टुएंटी आ मीटर यानिके बीस पॉन्ड का एक मीटर अमरीका में कुछ खरिदते हैं कैसे दिया भाई तो डॉलर फिफ्टी डॉजन पचास डॉलर का एक डॉजन हमारे हैं इंडिया रुपीज थाठी है कीलो त्यूसर रुपी एक किलो फोर टाइप सिरे दे दिन में चार बार रुपी एक्टी या लीटर तो इस तरह के एक्स्प्रेशन में भी हम लोग यह और यह उजज करते हैं उसका लावब बोल रहा है भी फोर एश्क्रामेंटर एजक्टिम कुछ इसमें लग रहा था हॉट एस सीन ओत्रीक की यह लग रहा है वाट ए चैप क्या लड़का है क्या सीन है वाट ए बैद क्या लडकी यह वाइड अडिया सर जी क्या आइडिया है तो इसे में ओटमेटिक हम लोग यह और एंग का यूज करते हैं और अगला पॉला नाइन में बिफोर नेम नाम के पहले हम लोग आर्टीकल का यूज नहीं करेंगे जैसे आइम वसीम कि समिरूर सीज मनिशा लेकिन जब वह स्ट्रेंजर हो एक अजनाभी का बहुत करेगा तो हम यूज करेंगे जैसे राहूल हचकम इसका मतलब कोई राहूल नाम का रड़का आया है मैं उसको नहीं जानता हूं अगर मैं बोलूंगा राहूल हचकम इसका मतलब मैं राहूल को जानता हूं राव लाया है उसी तरह से एंट एंजली है जिसका नाम अंजली है कोई अंजली नाम की लड़की आई है या मनोज एन आकास और लास्ट जो यूज बोला बोला बिफॉर सब इडिमेटिक उस कुछ इडियम टाइप का है जो आटमेटिक लगा रहा था इसा टेल इन लाय में गर नोज फुर और लोग अब रूट यूज वर लूग वाशिट इन चीजो में ऐतमाटिक लेखा रहा था वाथ अर लगाऊ आए वबार फूली है फ्रेंट क्वेट्टी का यूश गरेंगा इसान पार्ट्ग इटली इंपुट्टर यूज बोलीग डाइट WSJ, that's it in today's class, thank you and happiness to all.